Welcome back, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और आज का जो सेशन है वो VLAN virtual local area network पे रहेगा और इसका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन करेंगे। जैसा कि मालूम है कि पूरी दुनिया का जो इंटरनेट है अभी केवल I P V four पे ही चल रहा है, जिसकी संख्या लिमिट है। और एक कैंपस के अंदर मैं एल टी टी सी की अगर बात करूँ तो एल टी टी सी को केवल दो I P मिले हैं और पूरे दो I P पे मैं हज़ार दस हज़ार तक लोगों को इंटरनेट करा सकता हूँ। तो आ, कैसे केवल दो ही आईपी पे हम इंटरनेट करा पाएंगे, ये हम लोग इसमें समझने की कोशिश करेंगे। जब हम यह काम अपने लैन के अंदर राउटर के माध्यम से कैटेगरी बनाते हैं तो हम लोग उसको वीलैन कहते हैं, लेकिन जब इसी को हम लोग सॉफ्टवेयर के रूप में जब हम कैटेगराइज करते हैं तो हम लोग इसको वीपीएन कहते हैं, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। ठीक है, तो वीपीएन में बहुत सारा ड्रॉबैक होता है। कोई भी एक आम आदमी उसको जो भी थोड़ी बहुत कंप्यूटर की नॉलेज रखता है, सॉफ्टवेयर की नॉलेज रखता है, उसको आसानी से तोड़ सकता है, ब्रेक कर सकता है। ठीक है, लेकिन जो वीलैन पे अगर इसी चीज को इम्प्लीमेंट किया जाएगा तो उसको आसानी से तोड़ना संभव नहीं हो सकेगा। तो मैं बिना डायरेक्टली प्रैक्टिकल पे आता हूँ, जो जो पॉइंट्स होंगे हम उसी के ऊपर हम लोग बात करेंगे। ओके, आ, मैं यहाँ पे एक फ्रेश पैकेट ट्रेसर ओपन करता हूँ। पहले मैं डिजाइनिंग बनाता हूँ, उसके बाद हम बात करते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर एक आपके कैंपस में आ, मैं अगर एल टी टी सी आप अपने कॉलेज को एज्यूम कर लीजिए, तो कॉलेज में अगर आपको इंटरनेट डिस्ट्रीब्यूट करना हो एज ए नेटवर्क इंजीनियर आप खुद वहाँ पे हैं, तो सबसे पहली बात आपको एक राउटर लगाना पड़ेगा। अभी हमारे पास ये जो सिमुलेटर है इसमें सबसे best router two eight double one ही है, तो हम इसी को उठाते हैं, लेते हैं यहाँ पर। इस राउटर से लोकल लेवल पे हमें कैंपस के अंदर नेटवर्क को डिस्ट्रीब्यूट करना है तो मुझे डिफरेंट डिफरेंट स्विचेस की जरूरत पड़ेगी। तो स्विच भी ले लेते हैं, दो स्विच ले लेते हैं। मान लीजिए हमारे डिपार्ट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मान लो एलटीटीसी में दो डिपार्टमेंट है, एक अकाउंट डिपार्टमेंट है और एक सेल्स डिपार्टमेंट है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होता है उस ऑर्गेनाइजेशन का दो सबसे इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट होते हैं, अकाउंट डिपार्टमेंट और एचआर डिपार्टमेंट। ठीक है, अकाउंट डिपार्टमेंट के बारे में कई बार ऐसी चीजें होती हैं कि सपोज करो कभी एलटीटीसी के अंदर कोई एक्सटर्नल बॉडी ऑडिट करने के लिए आ जाए, तो आते ही सबसे पहले मेरे पास इंफॉर्मेशन ये आ जाती है कि जो अकाउंट के लोग कंप्यूटर यूज करते हैं उनके कंप्यूटर पे इमीडिएट इफेक्ट से सारे इंटरनेट काट दिए जाएं। तो मुझे इस बात की तो पहले जानकारी होनी चाहिए ना कि मेरे नेटवर्क में कौन से लोग कंप्यूटर के माध्यम से, कौन से लोग मोबाइल के माध्यम से या टैबलेट में जो मेरे नेटवर्क में अकाउंट के पर्सन जुड़े हैं, वो कैसे पॉसिबल होगा? ये हम पहले से अगर प्लानिंग करके नहीं करेंगे तो मैं बिल्कुल भी मैनेज नहीं कर पाऊँगा कि कौन से फ्लोर पे कौन सा बंदा बैठा है। लेकिन अगर मैं प्रॉपर तरीके से इसको डिस्ट्रीब्यूट कर दूँ तो मैं यहाँ पे अपने सीट पर बैठे बैठे हर एक बंदा कहाँ पे है कैंपस के अंदर, किस डिपार्टमेंट का है और कहाँ पे कौन सा इंटरनेट कर रहा है, वो सारे चीज मैं मैनेज कर सकता हूँ। ठीक है, तो ये तभी संभव है जब हम उसको प्रॉपर तरीके से एक मैनेजमेंट बना सके। तो मैं इस चीज को समझने के लिए मान लेता हूँ, ज्यादा कॉम्प्लेक्स ना बनाते हुए, कि हमारे कैंपस के अंदर दो डिपार्टमेंट है, एक अकाउंट डिपार्टमेंट है और एक सेल्स डिपार्टमेंट है। अभी तक क्या था कि जो आप लोग नेटवर्क बना रहे थे उसमें हमने कहीं भी इस बात पे ध्यान नहीं दिया कि ग्रुप बनाना है। अब हम क्या करेंगे, अब मैं अगर दो डिपार्टमेंट है तो मैं दो अलग-अलग ग्रुप बनाऊंगा, अकाउंट ग्रुप और सेल्स ग्रुप। ठीक है, तो अभी तक हम जो आ, ऐसा करते हैं, कुछ कंप्यूटर्स ले लेते हैं, यहाँ पे क्लिक करिए, दो कंप्यूटर्स मैं ले लेता हूँ जो आपके इस स्विच से, स्विच जीरो से जुड़े हो सकते हैं, दोनों ये अकाउंट के हो सकते हैं। सेम दो कंप्यूटर और ले सकते हैं, हो सकता है कि कुछ अकाउंट के लोग कैंपस के अंदर दूसरे लोकेशन में जुड़े हों। दो कंप्यूटर्स हम और लेते हैं यहाँ पे, ये दोनों हम लोग PC four and PC five ये सेल्स डिपार्टमेंट से हो सकते हैं, और ये हमारा पीसी सिक्स और पीसी सेवन ये हमारे, ये भी सेल्स डिपार्टमेंट के हो सकते हैं। अब मैं प्लानिंग करूंगा। अभी तक क्या था, हमने राउटर से लिया, अभी सिंपली हम लोग क्या कर रहे थे, राउटर से लेते थे, स्विच में जोड़ते थे, स्विच से कंप्यूटर लगा दिया, दोनों लगा दिया, कहीं भी कुछ भी जोड़ दो, आपको बाउंडेशन नहीं किया गया था। लेकिन अब मुझे प्लानिंग के तहत काम करना है ताकि मैं पूरे नेटवर्क को मैनेज कर पाऊं। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहली बात तो मुझे प्लानिंग ये करनी पड़ेगी कि ये जो स्विच है, जो भी प्लानिंग होगी स्विच के ऊपर की जाएगी। ये स्विच है, इस स्विच के अंदर अगर मैं माउस ले जाऊं तो अभी आप देखेंगे ये स्विच में 24 पोर्ट दिख रहे हैं। तो 24 पोर्ट में से मैं ये मान लेता हूं कि इसमें से कुछ पोर्ट अकाउंट के लोगों के लिए रिजर्व कर देते हैं, कुछ पोर्ट हम सेल्स के लिए रिजर्व कर देते हैं। तो मैं लिखता भी चल रहा हूं कि ये जो स्विच नंबर कोई भी, मैं पूरे कैंपस में एक जैसी प्लानिंग करूंगा कि मैं पूरे कैंपस में अगर स्विच का पोर्ट नंबर तीन से लेके दस तक मैं रिजर्व कर दूं कि मैं कैंपस के अंदर पोर्ट नंबर तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस कहीं भी अगर कोई पर्सन केबल लगाएगा वो सब अकाउंट वाले होंगे। ये मैं पहले से प्लानिंग कर देता हूं, ये अकाउंट को रिप्रेजेंट करेगा। और जब भी अकाउंट होगा उसको भी अपने कैंपस के अंदर मैं छोटा-छोटा और ग्रुप बना रहा हूं। यानी मेन लाइन तो अभी तक हम लोग जो बात कर रहे थे तो राउटर का एक पोर्ट क्या कर रहा था, पूरे एक लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा था। अब इस लाइन के अंदर मैं छोटे-छोटे और ग्रुप बना रहा हूं, अकाउंट का अलग बना रहा हूं, सेल्स का अलग बना रहा हूं। तो लाइन के अंदर छोटा-छोटा ग्रुप बनाना वर्चुअल लाइन कहलाएगा, वी लैन। वी लैन क्या है? लाइन तो ओरिजिनल था, पूरा कैंपस एक ही लाइन था, लेकिन उसके अंदर मैं अलग-अलग डिपार्टमेंट को अपने लेवल पे मैंने कैटेगराइज कर दिया, तो उसको हम लोग वी लैन कहते हैं, वर्चुअल लोकल एरिया नेटवर्क। ठीक है ना।
तो इसको फिर हम लोग ऐसा यही, इसीलिए मैं प्लानिंग कर रहा हूँ, तीन से दस में अगर मैं केबल लगाऊँगा तो सारे हमारे अकाउंट वाले होंगे। और इसको मैं लिख सकता हूँ, इसका एक जब भी वीलैन बनाएँगे तो मैं इसको, क्योंकि जब भी हम लोग कॉलेज में पढ़ते हैं या किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं तो हमारी पहचान हमारे नाम नहीं होते, हमारी पहचान हमारी एम्प्लॉयज आईडी, आप भी एग्जाम में देते हैं तो आपकी पहचान जो आपका रोल नंबर होता है उससे की जाती है, राइट, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं पोर्ट नंबर, इसको मैं वी लैन, अब यहाँ पे कोई एक आईडी लिखी जाएगी। कंप्यूटर साइंस की दुनिया में जो आईडी होता है वो किसी आ, नाम से नहीं जाना जाता, रोल नंबर डिजिटल होता है। जैसे रोल नंबर भी हमारा डिजिटल होता है, एम्प्लॉयमेंट नंबर भी डिजिटल होता है। तो उसी तरह से बी लैन वन से लेकर टेन थाउजेंड तक कोई भी डिजिट लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये हम जब स्विच खरीदते हैं उस समय डिफाइन किया जाता है। तो मैं यहाँ पे बी लैन टेन लिख देता हूँ कि बी लैन टेन है, ये अकाउंट को रिप्रेजेंट करेगा। पोर्ट नंबर तीन से दस हम लोग अकाउंट। और ये जो मैं छोटा ग्रुप बना रहा हूं, इनकी जो आईपी एड्रेस है, यह जो आईपी एड्रेस है आप अपने हिसाब से कोई भी रख सकते हो, इसके लिए कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब है कैंपस के अंदर अगर मैं छोटा छोटा ग्रुप बना रहा हूं तो उनको क्या आईपी देना, क्या मुझे खरीद के रखना, नहीं, अपने लिहाज पे अपने बिहाफ पे दुनिया का कोई भी आईपी रख सकते हो। कोशिश ये होती है कि जब class A B C D IP बनाई गई तो हर में एक आईपी का पूल जो है कहीं बेचा नहीं गया, कहीं बांटा नहीं गया। जैसे क्लास ए में टेन की सीरीज नहीं बांटी गई, क्लास बी में वन ट्वेंटी सेवन की सीरीज नहीं बांटी गई, क्लास सी में वन नाइनटी टू की सीरीज नहीं बांटी गई, ठीक है। तो हम लोग ज्यादातर वो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं कहता हूं कि आप बिल्कुल फ्री हैं, जो चाहे यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक नेटवर्क आईडी ले लेता हूं, ten dot zero dot zero dot zero slash eight ले लेता हूं, ठीक है। सेम जो मैंने यहाँ लिया अकाउंट का, ये इधर वाला भी जो पीसी है, जो पीसी टू और पीसी थ्री है जो आप देख रहे हैं, ये भी मैं अकाउंट का मान लेता हूं। और मैं ये जो आपका ये जो बीच वाले जो दोनों पीसी है, PC four five six and seven, इसे मैं सेल्स का मान लेता हूं। और पोर्ट नंबर ग्यारह से लेकर, क्योंकि इसमें चौबीस पोर्ट है तो उसमें से ग्यारह से बीस तक मैं इसको सेल एज्यूम कर लेता हूं, ठीक है। और इसको बी लाइन में ट्वेंटी कर देता हूं। और इसकी जो आईपी है, ये चूंकि दूसरा लाइन बना दिया तो इसको मैं दूसरा आईडी लूंगा, ट्वेंटी ले लेता हूं। ये आईडी आप कोई भी ले सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है। अब मैंने जो प्लानिंग किया उसके अकॉर्डिंग मुझे केबलिंग करनी है। और मान लो जो कैंपस है, ये मेन कैंपस जो कि मेन आईपी बैक होगी, तो मान लो हमने जो खरीदा, जो मेन नाइटिक आईपी है वो हम लिख देते हैं network ID hundred seventeen dot two three six dot two three dot two five, इस तरह से मैं एक आईपी लिख लेता हूँ, ये मेन आईपी कर लेते हैं, ठीक है।
इसमें अब हम केबलिंग करेंगे, केबल यहाँ लेंगे, केबल उठाया। राउटर का सब लॉजिक सी बात है कि राउटर का एक पोर्ट यूज किया जाएगा। ज़ीरो वन लिया, स्विच के पहले नंबर पोर्ट पे लगा लेते हैं क्योंकि पहला दूसरा फ्री है। मैं अकाउंट का केबल उठाता हूँ इंटरनेट के लिए। अब यहाँ पे मैंने डिफाइन कर रखा है, पहले मैं क्या बोल रहा था, कहीं भी लगा दो, लेकिन अब हम कहीं नहीं लगाएँगे, हमने जो प्लानिंग किया उसके अकॉर्डिंग करेंगे। तो इसको आप पोर्ट नंबर तीन पे लगा दीजिए। फिर मैंने केबल लिया, पोर्ट नंबर आप इसको दस पे लगा दीजिए, तीन चार पाँच छह सात पहले और लास्ट इसलिए लगा रहा हूँ ताकि मुझे रेंज का ध्यान रहे। सेम दूसरे साइड का जो स्विच है इसमें भी मैं तीन नंबर को यहाँ पे लगा देता हूँ और दस नंबर को मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, राइट, ठीक है। और उसके बाद दोनों स्विच को आपस में जोड़ना है। जब डिवाइसेस सेम होती हैं और आपस में जोड़ना है तो मुझे क्रॉस ओवर केबल की जरूरत पड़ती है, ये भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो पोर्ट नंबर ज़ीरो टू को मैं यहाँ से भी ज़ीरो टू में ही जोड़ देता हूँ, ठीक है। और नीचे वाला जो ये पोर्ट है चार और पांच जो पीसी है, ये ग्यारह नंबर से शुरू करेंगे क्योंकि ये हमने ग्यारह से लेकर ट्वेंटी तक सेल्स के लिए माना है और हमने इसको लगा दिया। फटाफट लगा देते हैं, थोड़ा फास्ट चल देता हूँ। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग एक बार और वीडियो बार बार सुनिएगा। ट्वेंटी, राइट, ठीक है। अब हम जो हमने प्लानिंग किया है वो आईपी हमें यहाँ पे डालना है। अभी चूंकि मैं कोई डीएचसीपी फैसिलिटीज यूज नहीं कर रहा हूं तो अभी फॉर द लर्निंग पर्पज हम लोग यहाँ पे मैनुअली आईपी प्लान कर लेते हैं। तो इसको मैंने क्लिक किया, पहले पीसी जीरो को आपको ध्यान होगा, डेस्कटॉप पे जाते हैं, जो मैंने नेटवर्क आईडी डिफाइंड किया है ten dot zero dot zero dot one को तो मैं गेटवे ले लेता हूं, ठीक है, और टू से शुरू कर देता हूं। वन इज द गेटवे, इसको बंद कर देते हैं। दूसरे वाले को तो टू कर देते हैं, ऑलरेडी वन है तो इसको सॉरी इसको थ्री कर देते हैं या। और जो ये भी अकाउंट का इधर है तो इस पे अकाउंट वाले पीसी में भी गए और इसको हम लोग करेंगे फोर गेटवे एन। तो आईपी एड्रेस आपको डालने आता है, बस हमने इतना किया कि जो मैंने प्लानिंग किया है उसके अकॉर्डिंग हम लोग आईपी डालते हैं। इसमें फाइव डाल दीजिए, गेटवे वन कर दीजिए। ये तो हो गया अकाउंट वाले। सेम हम सेल्स वाला जो डिपार्टमेंट है उसके लिए भी हम आईपी प्लान कर लेते हैं और इसकी जो आईपी है हम लोग इसको ट्वेंटी के सीरीज में कर लेते हैं। वन को गेटवे, क्योंकि जब भी कोई लैन बनाओगे तो गेटवे तो होगा ही होगा, तो वन को मैं गेटवे डिफाइन कर दूंगा और यहाँ पे बना देते हैं। जो आपका पीसी फाइव है इसके अंदर भी हम आईपी डालेंगे और इसको हम थ्री कर लेते हैं। इसके बाद हम लोग पीसी सिक्स के अंदर भी आईपी हम डालेंगे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे, और हमारा जो पीसी सेवन है इसको भी हम लोग आईपी डिफाइन कर देते हैं, राइट। गेटवे यहाँ पे सिक्स कर दीजिए, ऑलरेडी है सिक्स सेवन कर देते हैं, ठीक है। ये हमने प्लान कर दिया, सारे कंप्यूटर में मैनुअली आईपी दे दिया। अब हमारे पास में सबसे पहला तो काम ये होगा कि ये जो राउटर का पोर्ट है by default power supply off होता है, तो पहले हम इसको चालू करेंगे, क्लिक करेंगे, आपको याद होगा go to the C L I, yes या नो पूछे तो मुझे नो करना है, कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाना है तो इनेबल, इनेबल करेंगे, उसके बाद हम लोग कॉन्फ टी करेंगे और फिर I N T F A zero slash one पे हमने लगाया तो उसको करते हैं I P add. हमने जो I P plan किया है हम यहाँ पे I P डाल लेते हैं हंड्रेड सेवेंटीन डॉट, पहले I P add hundred आपका है two three six dot two three dot two five subnet two five five dot two five five dot two five five dot zero. Power supply on करेंगे, नो शट, जो भी काम करेंगे do right करेंगे और हम लोग एग्जिट कर लेंगे। ये तो इसका मिनिमम है जो राउटर के पोर्ट हमें ऑन करना है। अगर माउस ले जाएँगे तो जो मैंने प्लानिंग किया अकॉर्डिंगली इसको आईपी मिल जाएगा। अब जो मेन काम आ जाएगा स्विच, क्योंकि हमने अपने कैंपस के अंदर दो डिपार्टमेंट डिफाइंड किया है, तो हर स्विच पे जाएँगे, इस स्विच पे गए, सीएलआई मोड में जाएँगे, स्विच में भी इसी तरह से जाना है। ये सारा काम कहाँ होगा, स्विच लेवल पे होगा। स्विच पे हम जाएँगे और इसमें जाएँगे, क्लिक करके एंटर प्रेस करें, इनेबल कॉन्फिग। जैसे स्विच के अंदर भी कंसोल पोर्ट होता है, लैपटॉप को कंसोल पोर्ट में कंसोल केबल से लगाओगे और इस तरह से कॉन्फ़िगरेशन करोगे। मैं अब मैं यहाँ पे क्या हूँ, यहाँ पे मैं इसलिए आया हूँ ताकि मैं ये प्लान कर सकूँ कि पोर्ट नंबर तीन से लेकर दस तक अकाउंट को रिप्रेजेंट करे और ग्यारह से लेकर ट्वेंटी तक सेल्स को रिप्रेजेंट करे। अगर मैं यहाँ पे लिखूं डू, एक कमांड होती है do show we LAN, अगर मैं फायर करूँ ये देखने के लिए कि मेरे में क्या क्या वी लैन है, तो मैं यहाँ पर अगर फायर किया तो आप देख पाएँगे, मैंने कमांड फायर किया do show we LAN, तो आप देखेंगे कि वी लैन एक ही है बाय डिफॉल्ट, और एक से लेकर चौबीस तक इसके जो पोर्ट है, एक से लेकर चौबीस तक का जो पोर्ट है, ठीक है ना, वो सब एक ही वी लैन में आता था। क्योंकि अभी तक हम यहाँ अगर ले जाएँ तो माउस भी ले जाएँगे तो आप देखेंगे सब एक ही ग्रुप में आता था। लेकिन अब मैं प्लान कर रहा हूँ कि पोर्ट नंबर तीन से लेकर दस तक अकाउंट को रिप्रेजेंट करे, ग्यारह से लेकर ट्वेंटी तक सेल्फ को रिप्रेजेंट करे। तो नेक्स्ट टाइम जब माउस ले जाऊँ तो ये चीज दिखनी चाहिए। तो मैं इस चीज को प्लानिंग करेंगे तो कैसे करेंगे, यहाँ पे अकाउंट भी आना चाहिए जो बी लैन टेन रिप्रेजेंट करे जो यहाँ लिखा हुआ है, और सेल्स भी आना चाहिए बी लैन ट्वेंटी रिप्रेजेंट करे, और यहाँ पर ये जो पोर्ट नंबर है जो मैंने प्लान किया वो यहाँ दिखना चाहिए। तो कैसे करेंगे, बहुत आसान है। बी लैन टेन, जैसे लिखूँगा क्रिएट हो जाएगा। इसका नाम रखना है, नेम अकाउंट रख दीजिए, अकाउंट रख दीजिए, क्रिएट हो जाएगा। Do right करेंगे और एग्जिट हो जाएँगे। कितना आसानी से क्रिएट हो गया। चेक करना चाहते हैं क्रिएट हुआ नहीं तो do show VLAN देखने के लिए कमांड होती है। जैसे मैं फायर करूँगा, देखो अकाउंट आ गया इसमें, बस इसमें पोर्ट नंबर लाना रह गया। तो यहाँ पे पहले वाले में क्या था, अकाउंट नहीं था, आप देखेंगे इसमें अकाउंट नहीं है, ठीक है। तो फिर से मैं वापस आता हूँ, वी लैन ट्वेंटी नेम सेल्स रख देते हैं, ठीक है ना, और do right करते हैं और एग्जिट कर देते हैं, ठीक है। अब मैं पोर्ट नंबर तीन से लेकर टेन तक के लिए रिप्रेजेंट करूँगा। I N T, कल आपको बोल रहा था एक साथ जाना है, तो सब तीन से लेकर अकाउंट को रिप्रेजेंट करें, तो I N T range F A zero slash three to ten fire कर दूँगा और इसको मैं इंस्ट्रक्ट करूँगा, हे स्विच तुम अकाउंट के लिए हो। तो स्विच पोर्ट, मैं टैब बटन यूज कर रहा हूं, गलत कमांड हो गई, स्विच पोर्ट एक्सेस वीलैन, ये कमांड है टेन टेन के लिए, do right और एग्जिट कर देंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पे भी कमांड फायर करेंगे तो भी दिखेगा और माउस भी ले जाएँगे तो भी दिखेगा यहाँ पे, सॉरी स्विच के ऊपर। तो आप देखना यहाँ पे वीलैन टेन भी आ गया। क्लियर हो गई, ठीक है। अब मैं दोबारा बनाऊँगा वीलैन ट्वेंटी, बन ही चुका है, तो मैं यहाँ पे भी port number I N T range F A zero slash eleven से लेकर ट्वेंटी तक, स्विच पोर्ट मोड इसको जो करना है ट्वेंटी के लिए कर देते हैं, दो राइट करें और एग्जिट कर दें, राइट, ठीक है। तो ये हमारे पास में डिफाइंड हो गया आपका ये, ठीक है, ट्वेंटी भी आ गया। इस चीज को आप यहाँ भी चेक कर सकते हो, do show VLAN, ठीक है ना। जैसे मैं फायर करूँगा तो आप देखना, पहले केवल एक था इसमें आ रहे थे, अब इसमें हमने डिफाइन कर दिया तीन से दस आ गए और इलेवन से ट्वेंटी आ गए। सेम काम हमें इधर भी कर सकते हो, राइट साइड के राउटर, हर एक जितने भी राउटर होंगे, जितने भी स्विच होंगे, सब में करना पड़ेगा ये काम, ठीक है। ये तो हो गया, हमने पोर्ट को डिफाइन कर दिया। आपका कॉलेज है, आपके कॉलेज में केवल एक एंट्री एग्जिट गेट है, तो कोई समस्या नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं कि भाई यही गेट आने जाने का है। लेकिन अगर आपके कॉलेज में एक से ज्यादा एंट्री गेट या एग्जिट गेट है और आपको ये बताया जाए कि एक गेट से आने का होता है, एक गेट से जाने का होता है, एक और गेट है जो वीआईपी गेट है, लेकिन आपको ये नहीं कहीं सिंबल दिया जाए कि कौन सा गेट वीआईपी गेट है, कौन सा गेट आने का है, कौन, तो आपके अगर आँखों में पट्टी बांधकर कॉलेज के अंदर छोड़ दें तो शायद आप कंफ्यूज हो जाएँगे किस गेट से जाना है, किस गेट से नहीं जाना है। तो उसी तरह से यहाँ पे जब वीलैन वन था, यानी केवल एक गेट था तो आराम से कोई भी चीज निकल जाती थी। लेकिन अब हमारे पास वीलैन टेन भी बना रहा हूं, तो इसका भी एक गेटवे मैंने डिफाइन किया ten dot ten dot zero dot one, और ट्वेंटी भी बना रहा हूं तो twenty dot zero dot zero dot one gateway define किया। तो अब हमारे पास तीन गेटवे हो गए। तो अब मुझे ये जो जो मेन लाइन है वन और टू, क्योंकि इसमें कोई कंप्यूटर नहीं जुड़ना है, मेन लाइन हो गया, तो इन्हें इन लिंक से बाहर करना। अभी क्या है, वीलैन वन में अब तीन वीलैन देखा जाए तो तीन वीलैन दिखेगा, वन, टेन और ट्वेंटी। तो जो वन और टू है पोर्ट, ये जो रास्ता है ये किसी भी वीलैन में नहीं आना चाहिए, तभी हम लोग यहाँ से निकल पाएंगे। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इन, आप इंटर करें I N T F A zero slash one, sorry ये जीरो स्लैश वन होना चाहिए। इसको मुझे करना स्विच पोर्ट, इसका मोड चेंज करना है, मोड ट्रंक बनाना। ट्रंक लाइन वो लाइन होती है, आपको याद होगा ना, एसटीडी सब्सक्राइबर ट्रंक लाइन, एक स्विच से दूसरा स्विच, यानी वो मेन लाइन होगा जहाँ भेजना है, इसलिए हम ट्रंक बोलते हैं इसको, ठीक है। इनका मोड स्विच पोर्ट ट्रंक हो जाएगा, do right कर देते हैं और एग्जिट कर देते हैं। इसी तरह से हम I N T range zero two के लिए भी कर देंगे। स्विच पोर्ट मोड जो है इसका भी हम ट्रंक बना देते हैं और do right कर देते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे माउस ले जाएंगे तो आप देख पाएंगे कि जो पोर्ट नंबर वन और टू है किसी भी लाइन में नहीं है, बाहर आ चुका है, ट्रंक लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी केवल आने जाने के लिए सिंबॉलिक हो गया। तो जो काम मैंने यहाँ किया वही काम इस वाले स्विच में करना है। फटाफट रिवाइज हो जाएगा। क्लिक करेंगे, सीएलआई में जाएंगे, इनेबल कॉन्टी I N T, पहले वीलैन बनाना है, हर एक स्विच में वीलैन टेन बनाया, वीलैन टेन, इसका नाम रखना नेम अकाउंट, ठीक है ना। Do right करेंगे, एग्जिट करेंगे, फिर हम लिखेंगे वीलैन ट्वेंटी बनाएंगे, वीलैन ट्वेंटी, ठीक है ना। इसका नेम हम दे देंगे सेल्स, ठीक है ना। Do right करेंगे और एग्जिट कर देंगे। इसके बाद हम I N T range, ठीक है ना, F A zero slash two तक है, थ्री से लेके थ्री से लेके टेन तक हम इसका स्विच पोर्ट जो है, switch port access VLAN ten कर लेते हैं। स्विच पोर्ट, चलिए टैब बटन यूज कर लेता हूँ। Switch port access VLAN ten हो गया, दो राइट कर देते हैं, एग्जिट कर देते हैं। अब हम एंट्री करेंगे I N T range जो हमारा जो है वो अलेवन से लेकर ट्वेंटी तक के लिए। जो प्लानिंग एक स्विच में करोगे, हमारी कोशिश सही होनी चाहिए कि सारे स्विच में एक जैसी हो ताकि कंफ्यूजन ना हो, ठीक है ना। स्विच पोर्ट मोड इसका वीलैन हमारा ट्वेंटी कर लेते हैं। स्विच पोर्ट अच्छा जी यस, ट्वेंटी दोबारा से करते हैं, do right कर देते हैं। अब हम यहाँ पे इसमें भी चेक करेंगे तो हमारा का पूरा का पूरा आ जाएगा। बाय डिफॉल्ट इसमें बाहर जाने का एक ही रास्ता था, तो आपने देखा होगा कि जो पोर्ट नंबर टू अपने आप वीलैंस हो गया, लेकिन हमें करना है उसको भी ट्रंक बनाना है, लिख के बनाना रिटर्न में ताकि कंफ्यूजन ना हो। I N T F A zero slash one switch port mode trunk कर लेते हैं, मोड ट्रंक कर देता हूँ, do right, और मैं एग्जिट करते हुए अब मैं दूसरा I N T F A zero slash two पे चला जाता हूँ, इसका भी स्विच पोर्ट मोड जो है ट्रंक बना देता हूँ, do right. ठीक है, इतना काम करने के बाद ये भी आपका तैयार हो गया है वीलैन टेन जो प्लानिंग। तो वीलैन बनता कहाँ है और इनके जो आईपी है हमें खुद लगाने हैं, खरीदने की जरूरत नहीं है। अब मैं पैकेट लेकर अगर मैं अकाउंट से अकाउंट को भेजूं, this is successful, कहीं से भी कहीं भेजूं अकाउंट से account, this is the successful. ठीक है, सेल से सेल भेजूं, this is the successful. Campus के अंदर सक्सेसफुल हो गया, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। ठीक है ना। लेकिन अगर मैं इस कैंपस में अकाउंट से सेल्स भेज दूं या इससे मैं बाहर की दुनिया में भेजने की कोशिश करूं तो ये काम नहीं करेगा। उसके लिए फिर दो ऑप्शंस होते हैं लैंप के। एक ऑप्शन होता है आई we are, ठीक है ना, दूसरा होता है नेट। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। तो आई we are मैंने आपके कोर्स में कवर किया है क्योंकि वीलैन बना रहे हैं, तो इसको बोलते हैं इंटर वीलैन राउटिंग, और नेट को बोलते हैं नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेटर। दोनों यूज करना पड़ता है, नेटवर्क एड्रेस ट्रांसलेटर, ठीक है ना, ये हमारा होता है। तो ये दोनों कॉन्सेप्ट की वजह से आपके लोकल में देखना, आपके घरों में भी सब जगह 192 के जैसा आईपी मिल जाता है या 10 की आईपी मिल जाता है। कहोगे सर मैं आप तो ने आपने पढ़ा है कि एक ही जैसे आईपी नहीं होना चाहिए, लेकिन लोकल में इन दोनों कॉन्सेप्ट की वजह से एक जैसी आईपी होने के बावजूद भी, क्योंकि बाहर की दुनिया में ये जो मेन आईपी है उससे कम्युनिकेशन होता है, लोकल में तो हमारा ये वीलैन हमने जो बनाया उससे मैनेज होता है। ठीक है, आईवीआर कैसे होगा वो यहाँ पे होगा। अगर हम माउस ले जाएं तो अभी आप देखेंगे जीरो वन पे केबल लगा हुआ है, पोर्ट वन है। अब ये इसका भी एक गेटवे मैंने डिफाइंड किया है ten dot zero dot zero dot one, इसका भी मैंने डिफाइन किया है twenty dot zero dot zero dot one. अब इन दोनों के बीच का एक गेटवे है, वो कहाँ पे मैनेज किया जाएगा, नेट राउटर पे। अब होता है राउटर का रोल।
राउटर का काम ही एक नेटवर्क से दूसरे, चाहे वो वी लैन का नेटवर्क हो या बाहर की दुनिया का नेटवर्क हो। तो इसको मैनेज कैसे करेंगे, एक काम करते हैं, एक हमारा क्लासरूम है, या जैसे मैं अभी जहाँ बैठा हूँ यहाँ पे क्या है कि रूम नंबर 1202 लिखा है बाहर, लेकिन जैसे आप एंट्री करेंगे ना तो रूम में छोटे छोटे केबन बना रखा है, room A B C D करके। तो मैं 1202 ए में बैठता हूँ। अगर मैं आपको कहूँ कि आप कभी एलटीटीसी आओ तो मैं आप लोग 1202 में आओगे, तो 1202 के अंदर आके मैं कहूंगा ए नंबर वाले केबिन में मैं मिलूंगा, ठीक है। तो मेन जो रास्ता तो यहाँ पे एक ही है, चाहे क्या कितना भी कैटेगरी बना लो, दो बनाओ दस कैटेगरी बनाओ, मेन रास्ता तो एक ही है, लेकिन इसी में छोटा छोटा केबिन बना दिया जाए, सभी के लिए गेटवे बना दिया जाए, तो फिर ये आपस में राउटर उसको मैनेज कर सकता है। तो कैसे बनेगा सब गेटवे, तो इसके लिए भी हम पहले कॉन्फ़िगरेशन मोड में आएंगे। अब मैं I N T F A zero slash one है, ये मेन पोर्ट है, स्पेस करके लिखता हूँ F A zero slash one, ठीक है। इसमें डॉट लगाऊं और जो वीलैन की आईडी है वो मैं डाल दूं। अभी आप देखना, यहाँ माउस ले जाऊंगा तभी आपको क्या दिख रहा है, जीरो स्लैश वन। लेकिन जैसे मैं इसको इंटर फायर करूंगा तो अभी यहाँ पे माउस ले जाऊंगा तो आप देखना क्या होगा, zero dot one dot ten, यानी कि सब इंटरफेस तैयार हो गया। ये ये क्या हो गया, सब इंटरफेस बोलते हैं, यानी मेन रास्ते के अंदर छोटा सा केबिन बना दिया। अब इसका जो आईपी होगा वो हम ये डालेंगे, इसका गेटवे। और इसमें अगर मैं लिखूं भी ना IP add ten dot zero dot zero dot one gateway बनाया, तो ये लेगा नहीं, कहेगा अरे भाई लोकल लेवल पे आप अलग आईपी यूज करते हुए लोगों को इंटरनेट दे रहे हो, तो ऐसे तो आईपी अलॉट नहीं होगा। पहले तो जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, आपको कसम खानी पड़ेगी कि ये जो इंटरनेट दे रहे हो लोकल लेवल में, इसमें कोई गड़बड़ी होगी पूरी तरह से जिम्मेदार तुम होगे, ठीक है ना। यानी एलटीटीसी कैंपस के अंदर जो लोग इंटरनेट करते हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं हूं, तो मैं, मेरा पूरा ध्यान होता है, फोकस होता है कि वो कोई चीज गलत ना करें, ठीक है। तो इसके लिए फिर मुझे यहाँ कसम खानी पड़ेगी। पहले इनकैप्सुलेशन टैब बटन यूज कर रहा हूं, encapsulation department of telecommunication one Q VLAN ten के लिए मैं टेन लिखूंगा। कमांड ये होती है, मैं कसम खाता हूं, मैं इस बात की जिम्मेदारी लेता हूं, department of telecommunication one Q standard जिसका वीलैन टेन है उसके अंदर जो लोग भी काम करेंगे उस इंटरनेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरी, और इंटर फायर करेंगे। अब मैं आईपी ऐड करूंगा तो ले लेगा ये, क्योंकि आपने कसम खा ली, और do right कर देंगे। अब माउस ले जाएंगे तो आप यहाँ पे इसके भी आईपी आपको मिल जाएगा। सेम मैनर में एग्जिट करते हैं, फिर हम इसमें I N T twenty के लिए ट्वेंटी कर लेंगे, कसम खानी पड़ेगी यहाँ पे भी encapsulation dot one Q twenty, और इसको भी आईपी ऐड करना पड़ेगा, ठीक है ना। आईपी ऐड के लिए ट्वेंटी यहाँ लिख देते हैं और डू राइट कर देते हैं। अब दोनों का गेटवे मिल गया यहाँ पे इस लोकेशन पे, माउस ले जाके देख सकते हैं, मिल गया। अगर अब मैं यहाँ कुछ भी आईपी रखूं, ये आपस में कम्युनिकेट करेगा, दैट सबमिट होने लगा। इस सेल से इस अकाउंट में भी देखते हैं सक्सेसफुल हो गया, दैट इज कम्युनिकेशन. कल को मान लो कोई बाहरी आदमी आता और कहता है भाई इसका इंटरनेट काटो, तो मैं इसी पोर्ट पे जाऊंगा और एक ही कमांड फायर करूंगा, no encapsulation dot one Q ten, पूरा अकाउंट डिपार्टमेंट बंद, वहीं लोकल में घूमता रहेगा, बाहर की दुनिया में इंटरनेट नहीं कटेगा। तो वीलैन अपने आप में मैनेज करने के लिए बहुत ही पावरफुल होता है। इसके आधार पे हम पूरे कैंपस को मैनेज करते हैं कि कैंपस में जैसे हॉस्टल होगा तो हॉस्टल में बहुत सारी साइटें खोलनी है, नहीं खोलनी है, कितने लोगों को देना है, वो सब वीलैन कैटेगरी के अंदर किया जाता है, राइट, ठीक है। और इस काम को हम सॉफ्टवेयर में भी कर सकते हैं। जो काम मैंने आपको बताया हार्डवेयर में, यहाँ पे करोगे तो इसको तोड़ना आसान नहीं है, हैक करना आसान नहीं है, डिस्टर्ब करना आसान नहीं है। लेकिन इसी चीज को मैं यहाँ पे क-, एक सर्वर लगाऊं, वीपीएन सर्वर जिसे कह सकते हो, जिसको मैंने सर्वर के बारे में पहले ही बताया कि जिस काम के लिए डेडिकेटेड करो वो चीज सर्वर कहलाएगा। और उसके अंदर मैं डिफाइन करूं कि जितने भी लोग हैं राउटर पे जाने से पहले मेरे पास आए और अकाउंट वाला मेरे पास आए, सेल्स वाला मेरे पास आए, उनको आईपी मैं दूं, ठीक है, सॉफ्टवेयर मैनर में, तो वो आपका वीपीएन कहलाएगा। लेकिन लड़के बहुत होशियार होते हैं, बहुत सारे होते हैं, इसको आराम से पास कर सकते हैं, क्योंकि सॉफ्टवेयर को तोड़ना आसान होता है और खुश भी होते हैं, ठीक है। तो ये छोटा सा वीलैन का एक कॉन्सेप्ट था कि कैसे कैटेगराइज किया जाता है और आपके पास एक आईपी होने के बावजूद भी बाहर की दुनिया में आप इंटरनेट कर सकते हो, लोकली उन्हें कैसे मैनेज किया जाता है वो मैंने आपके सामने रखा। अब इससे बाहर जाना है तो आपको नेट, इसी में एक नेट कॉन्सेप्ट होता है, उसको इंप्लीमेंट कर देंगे, कुछ नहीं करना, कमांड फायर करना है। अभी पूरा नेटवर्क है नहीं, अगर बना के मैं करूंगा तो वो भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप लोग कर पाएंगे, बना लोगे अमन? इसे कर लेना वीलैन, और इसको पढ़ने जाओ अपने आप में बड़ा पूरा, हम जितने लोग इंटरनेट कर रहे हैं सभी लोग, सब लोग वीलैन पे ही कर रहे हैं, किसी का डायरेक्ट स्टैटिक आईपी नहीं है। सब लोग मतलब लोकल लेवल पे आप चेक करना तो आपका आईपी वही मिलेगा, 192 मिलेगा या जो भी आईपी वी सिक्स का लोकली होता है वही आईपी मिलेगा, ठीक है ना। तो इसे आप लोग बना लीजिएगा और, अ, शनिवार को मिलते हैं। एक और आपका, अ, अ, क्या रह गया आपका वो सिक्योरिटी वाला तो मैंने करा दिया था ना, इसी का एक मल्टीपल डीएचसीपी में करा दूंगा एक और, ठीक है। उसके बाद आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद, अ, सिक्स वीक, आप में से किसी का सिक्स वीक तो नहीं है? सभी लोग फोर वीक तक हैं, दो वीक तक हैं, तो ठीक है भाई, कोई टेंशन ही नहीं है। अगर रिपोर्ट बनाओगे तो मैं साइन कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए हम लोग कल मिलते हैं, परसों एक लास्ट बार मिल लेंगे, एडिशनल पढ़ा देता हूँ मल्टीपल डीएचसीपी, ठीक है ना। चलिए, have a nice day, thank you.